हाय एवरीवन, आज हम बनाएंगे सूजी का एकदम न्यू Breakfast और ये Breakfast बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो आप लोग बिना स्किप करे वीडियो पूरा देखें। और मेरा ट्राईपॉड टूट गया है, इसके लिए वीडियो थोड़ा सा हिल सकता है, तो आप प्लीज़ इग्नोर करें और रेसिपी को एंजॉय करें। और यहाँ पर मैंने वन कप सूजी ली है और वन कप दही लिया है। इन दोनों को मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी और 15 मिनट के लिए इसको रेस्ट को छोड़ दूंगी। ये देखिए 15 मिनट में ये सूजी बिल्कुल अच्छे से फूल जाएगी, तो इसको अलग रख देते हैं। अब दूसरी तरफ एक पैन लेते हैं और उसमें वन टीस्पून ऑयल ऐड किया, हाफ टी स्पून ज़ीरा डाला और हाफ टी स्पून इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड किया और इसको लो फ्लेम पर 30 सेकेंड के लिए हमें भूनना है। उसके बाद half teaspoon red chilli, half teaspoon turmeric, half teaspoon coriander डालकर इसे फिर से मिक्स करना है और मसालों को सिर्फ कुछ सेकंड के लिए भूनना है ताकि इनका कच्चापन चला जाए। और ये देखिए कुछ सेकंड्स के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून भुने ज़ीरे का पाउडर और वन टीस्पून डालेंगे इसमें अमचूर पाउडर यानी ड्राई मैंगो पाउडर और इसको फिर एक बार मिक्स करना है। फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है और इस स्टेज पर हमें इसमें थ्री बॉयल पोटैटोज ऐड करने हैं और इनको अच्छे से मैश करना है। ये देखिए इस तरह से आप अच्छे से मैश कर लें या फिर आप पहले से मैश करके इसमें ऐड करें और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर वीडियो थोड़ा सा हिल रहा है क्योंकि ये हाथ से बनाया जा रहा है ट्राइपॉड टूटने की वजह से। नेक्स्ट वीडियो बिल्कुल क्लियर आएगा तो आप लोग इसे प्लीज़ स्किप ना करें, पूरा देखें। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा कोरिएंडर इसमें ऐड किया है और इसे फिर से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, और दो से तीन ग्रीन चिली बिल्कुल फाइन चॉप्ड करके इसमें मिक्स कर लें और इसको इसी तरह से मिक्स करते हुए हम दो मिनट पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। और इस साइड मैंने कढ़ाई में थोड़ा पानी लिया, एक कटोरी रखी और एक बर्तन का ढक्कन रखकर इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर स्टीम होने देंगे। और इधर आलू में मैंने half tea spoon salt add किया है और इधर दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, बैटर भी रेडी है। इसमें हाफ कप पानी ऐड करेंगे, बट थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है। और आप देख सकते हैं सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गई है हमारी। थोड़ा सा इसे हम और फेंट लेंगे। ये देखिए कंसिस्टेंसी इस तरह से आपकी इतनी होनी चाहिए। फिर इसमें half tea spoon salt add करेंगे और इसे एक बार और मिक्स कर लेते हैं।
तो अब लास्ट बारी आती है इसमें इनो की, और पूरा फुल सैशे इनो का हम इसमें ऐड करेंगे। और इनो डालने से ये हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा फूला फूला और स्पॉन्जी सा बनेगा। तो आप लोग बिल्कुल लास्ट स्टेज पर इसमें इनो ऐड करें, पहले से बिल्कुल ना ऐड करें। और ये इनो डालकर मैंने बहुत ही अच्छे से इसे एक बार और मिक्स कर लिया। और इस तरफ आलू का जो हमारा मिक्सचर है उसकी छोटी छोटी सी पैटीज बना ली हैं, पेड़े टाइप के बनाए हैं बिल्कुल छोटे छोटे से। और अभी आप देखें आपके पास जिस टाइप की कटोरी, चाय का मग या ग्लास हो आप उसमें भी बना सकते हैं। मेरे पास ये छोटी छोटी सी मसाले की कटोरियां हैं तो मैं उसमें बना रही हूँ। ये देखिए एक एक चम्मच आप ये मिक्सचर बैटर जो है इसमें ऐड करें और सारे कटोरियों में एक एक चम्मच मिक्सचर ऐड किया है। फिर ये आलू की जो पैटी बनाई है इसको हम ऐड कर देंगे इस तरह से। ये देखिए आलू की जो टिक्की बनाई है हमने। और अब इसके ऊपर दोबारा फिर से हम एक एक चम्मच बैटर को ऐड करेंगे। और ये हमारा लास्ट बचा है, इसमें भी हम जो बचा हुआ बैटर है वो थोड़ा थोड़ा सा सब में और ऐड कर देंगे। और अभी आप देखेंगे कि ये कितना स्पॉन्जी सा हमारा Breakfast तैयार हुआ है। यहाँ पर पानी भी अच्छे से बॉयल हो चुका है और 20 मिनट के लिए इसे अच्छे से स्टीम होने देंगे, इसे ढक देंगे। और आप आफ्टर 20 मिनट्स देखेंगे ये बिल्कुल परफेक्ट से हमारा स्टीम हो चुका है। और इसे आप टूथपिक या नाइफ से चेक भी कर सकते हैं कि अंदर कुछ कच्चापन तो नहीं है, बट ये बहुत अच्छे से हो चुका है। और ये देखिए इस तरह से आप जब निकालेंगे तो ये बहुत ईजिली बिना ख़राब हुए आसानी से निकल जाएगा। और आप देख सकते हैं कितना जालीदार, कितना परफेक्ट हमने कढ़ाई में ये तैयार किया है बिना स्टीमर के। तो आप भी इसी तरह इसे पुदीना की पत्तियों से डेकोरेट करें और सॉस के साथ एंजॉय करें। सबको बहुत पसंद आने वाला है, बच्चों से लेकर बड़ों तक। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करें और बहुत ज़्यादा अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching my recipes.